Dear student, today we have to discuss about pupil peer counseling. Peer counseling क्या है? स्टूडेंट का स्टूडेंट के साथ अपने मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स को शेयर करना, एक दूसरे को गाइडलाइन प्रोवाइड करना और एक दूसरे को प्रॉब्लम्स का हल बताना, सजेशन देना। बुनियादी तौर पर काउंसलर जो है वो एक काम करता है बच्चों के साथ कि जहाँ कहीं भी उनको एकेडमिक प्रॉब्लम्स आते हैं, कैरियर के प्रॉब्लम्स आते हैं, तो वो उनकी काउंसलिंग करता है। लेकिन समटाइम्स जब हमारे पास कोई मेजर इशू नहीं होता, हमारे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स और इश्यूज होते हैं, तो स्टूडेंट्स आपस में एक दूसरे की हेल्प करते हैं और वो हेल्प जो है वो मुख्तलिफ अंदाज में मुख्तलिफ एरियाज़ में होती है। मसलन एकेडमिक सेटिंग के अंदर जो है एकेडमिक इश्यूज़ के ऊपर बात हो सकती है कि अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसे होमवर्क करने में प्रॉब्लम हो रही है, अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम हो रही है, सब्जेक्ट का इशू आ रहा है, वो आगे ये सोचना चाह रहा है कि हमें मुझे आगे क्या करना है, कोई एम्स हैं, उसके जो थाट्स हैं, फीलिंग्स हैं, इश्यूज़ हैं और वो जो कंसर्न है वो अपने साथी स्टूडेंट के साथ शेयर करता है। शेयर करने के बाद वो डिस्कस करता है, डिस्कस करने के बाद दोनों अंडरस्टैंडिंग के बाद किसी एक डिसीजन पर पहुंचते हैं। उसके कुछ अल्टरनेटिव्स होते हैं और वो स्टूडेंट जो है वो फिर उन अल्टरनेटिव्स को और शेयरिंग को सामने रखते हुए वो कोई फैसले करता है, कोई डिसीजन करता है। वो किसी भी हवाले से हो और किसी भी अंदाज में हो, जब दोस्त आपस में डिस्कशन करने के बाद प्रॉब्लम को शेयर करेंगे और प्रॉब्लम को शेयर करने के बाद एक दूसरे के साथ डिस्कस करने के बाद अपनी थॉट्स फीलिंग्स को शेयर करने के बाद कोई डिसीजन लेंगे, that will be called the peer counselling. अब सवाल ये है कि हमारी आम लाइफ के अंदर जो है किन किन एरियाज के अंदर जो है ना वो हेल्प मिल सकती है। पहला एरिया जो है वो हमारे पास है एकेडमिक स्ट्रेस। देखें, हमारा जो वर्कलोड है वो बाज़ औक़ात हमसे मैनेज नहीं होता। जब आप यूनिवर्सिटी के अंदर बात करते हैं तो यूनिवर्सिटी के अंदर स्टूडेंट के पास ये ऑप्शन होती है कि वो एक सेमेस्टर के अंदर जितने मर्जी कोर्स ले सकते हैं। अगर वो समझते हैं, फिजिबल समझते हैं कि वो पांच कोर्सेज नहीं पढ़ सकते तो वो तीन भी ले सकते हैं, चार भी ले सकते हैं। लेकिन जब हम स्कूल के लेवल पे बात करते हैं तो स्कूल के लेवल पे जो इश्यूज होते हैं कि वो फिक्स एक प्रॉब्लम है और वो ये है कि जितने कोर्स आपको दिए गए हैं आपने वो तमाम कोर्स वो जो है वो पढ़ने हैं।
अब यहाँ पर जो स्लो लर्नर बच्चे होते हैं उनके लिए इशू आ जाता है, और उनका इशू क्या होता है कि वो उन तमाम कोर्सेज के साथ प्रॉपर जस्टिफाई नहीं कर पाते और वो स्ट्रेस की हालत में चले जाते हैं। ये स्ट्रेस जो है ये कहलाता है एकेडमिक स्ट्रेस। अगर बच्चों को आपस में एकेडमिक स्ट्रेस आ रहा है और वो समझ रहा है कि मैं इतना ज़्यादा वर्कलोड जो है इसको मैनेज नहीं कर पा रहा, तो यहाँ पे वो आपस में शेयर करने के बाद वो देख सकते हैं कि वो किस अंदाज में इसको डिवीजन करेगा, डिवीजन ऑफ वर्क करेगा और उसके बाद डिवीजन ऑफ द कोर्सेज करेगा, टाइम को मैनेज करेगा और अपने लर्निंग प्रोसेस को बेहतर बना सकेगा। एक एरिया तो ये है। दूसरा एरिया जो है वो कैरियर्स का है कि फ्यूचर में वो क्या बनना चाहता है। कैरियर का डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो आपके सब्जेक्ट सिलेक्शन के साथ है कि आप आज के दिन कौन से कोर्स पढ़ रहे हैं, फ्यूचर में आपके कैरियर के साथ कैसे अलाइन है, इसके बारे में भी वो डिस्कशन कर सकता है। फिर मैनी अदर प्रॉब्लम्स जो आपको क्लास फेलोज़ के साथ इश्यूज हो रहे हैं, कोई ऐसे रिलेशनशिप के अंदर, कोई टीचर्स के साथ, फेलोज़ के साथ, इंतज़ामिया के साथ, आप वो भी ऐसे तमाम इश्यूज जो हैं वो आपस में शेयर करते हैं और शेयर करने के बाद डिस्कस करते हैं और फिर किसी नतीजे पर पहुंच के आप एक फ़ैसला करते हैं कि आपने करना क्या है।